सुपर पॉजिशन प्रिंसिपल सर यूज किसलिए क्या जाता है पहले बता दू किसलिए यूज क्या जाता है दुसरी बात कैसे यूज क्या जाता है और तिसरी बात अपलाई कैसे करेंगे इस प्रिंसिपल को तो सुनो भाई जब charges हो एक से ज्यादा एक और दो दो के case में total force कैसे निकालते हैं दोनों के बीच निकालना सीख लिया कूलम्ज लोगा यूज करके अगर तीन charges भी है तो कैसे निकालते हैं सीख चुके हैं सार इस पे निकालना है इन दोनों के कालन तो दोनों को vectorally add कर दो अगर 4 हैं प्यारे बच्चो अगर number of charges 4 की बजाए 5 हैं 6 हैं 7 हैं 8 हैं या फिर n number of charges हैं प्यारे बच्चो और किसी एक पे सब के कारण आपको total force निकालना है तो उसके लिए सब का super position किया जाता है और वो principle जिसका use करके हम many number of charges के कारण एक charge पे total force निकालते हैं उस principle को the super position principle बोला जाता है पता चला use किसी लिए किया जाता है so the super position principle helps us in finding net force on a single charge due to many number of other charges present in the surroundings अब यह principle काम कैसे करता है तो प्यारे बच्चो मान लिया यह अपने पास two dimension एक system था ओके x-axis हो गई y-axis हो गई जो भी है मान लिया q1 particle यहाँ पे था q1 charge जिसका position vector r1 है बिल्कुल q2 यहाँ पे था जिसका position vector r2 है q3 यहाँ पे है जिसका position vector r3 है इसी तरह qn यहाँ पे है जिसका position vector rn है प्यारे बच्चो तो क्या लिखा आपने let us consider a system of n charges having their position vectors as r1, r2, r3, rn respectively for charges q1, q2, q3 up to qn लिखा ऐसा so now let us say we have to find the net charge on q1 मान लेते हैं हमें q1 पे net charge निकालना है प्यारे बच्चो books में बहुत भयंकर वाला इसका derivation दिया होता है पता ने क्या-क्या भकवास वो करता रहता है लेकिन हम यहाँ पे जो करेंगे बिल्कुल simple words में लेकिन maximum marks दिलवाने वाला करेंगे ओके ना तो puzzle होगे ना check करने वाला puzzle होएगा हाँ क्योंकि आप बिल्कुल simple way में पर एक मिनट एक मिनट जस्ट एक मिनट प्यारे बच्चो I hope concept में मज़ा आ रहा था वापिस आये उस पे जस्ट एक मिनट का टाइम दे दीजिए कुछ important चीज़े आपसे share करनी है दो important बाते आपसे share करनी है पहली ये कि Tesla classes पे प्यारे बच्चो target 70 out of 70 के नाम से batch launch हो चुका है physics का जहां पे आपको class 12 के physics इस way में करवाई जाएगी कि easily 70 out of 70 आपके लिए achievable हो सके प्यारे बच्चो जी हां पहली बात पूरा syllabus आपको 1199 रुपीज में available रहेगा ताकि हर कोई अफावर्ट कर सके इसलिए इतनी कम pricing इसकी रखी गई है प्यारे बच्चो क्या-क्या आपको मिलेगा इसमें वो भी मैं बताऊंगा उससे पहले एक और बात आपसे share करनी है कि आप जरूरी नहीं कि पूरा batch 1199 में करीदे आप कोई chapter आपका week है या सिरफ आपको 2 या 3 chapter 12 के करने है तो प्यारे बच्चो हर chapter भी individually अपनी app Tesla Classes पे मिलेगा वो भी बताऊंगा आपको कैसे आपको मिलेगा और 299 रुपीज में एक पूरा chapter प्यारे बच्चो आपके लिए available रहेगा जैसे example के लिए electric charges and field इस chapter की मैं बात करो तो only at 299 this whole chapter will be available for you अब आपको इस chapter में क्या क्या मिलेगा प्यारे बच्चो इस पूरे chapter की सारी classes recorded form में ताकि आप अपनी मर्जी के time पे कभी भी देख सकें आपको लगता है कि आने वाले मंडे को आपका school में test है इसी chapter का तो आप app पे जाके ये chapter कभी भी पूरा revise कर सकते हैं पूरा थेओरोली पढ़ सकते हैं प्यारे बच्चो जहाँ पे हर topic हर topic इतनी सारी numerical practice के साथ करवाया गया है कि आपके exam में कोई भी किसन यहां से बाहर आने के chances ही नहीं है और उससे भी उपर क्या बात ये सारी qualities आपको मिलेंगी पढ़ लीजिए पोज करके ध्यान से यह सारी qualities आपको वहां मिलेंगी और प्लस ये प्यारे बच्चो 1995 से लेके 2024 यानि अल्मोष previous 30 years के questions भी आपको हर chapter के last session में sold form में मैं आपको करवाओंगा बिलकुल यहीं पे सामने आपके clear और प्लस नोट्स मिलेंगे प्यारे बच्चो हर chapter के हाल दो मैं बच्चो को नहीं बोलता कि नोट्स आप किसी और के लीजिए या मुझे लीजिए ना खुद के बनाए प्यारे बच्चो इतना अच्छे से इसमें करवाया गया है बैच में सब कुछ आप सब कुछ अच्छे से कीजिए अपने खुद के नोट्स प्रिपेर कीजिए ताकि आपके लिए easy रहे exam time पे सब कुछ फिर से recall करना, revise करना प्यारे बच्चो एक बैच में आपको क्या क्या मिलेगा, लिखा है सब कुछ फिर से बताता हूँ, live and recorded sessions रहेंगे, जिनके through आप कभी भी उनको recorded form में भी मिलेंगे, हाँ, यानि कभी भी आप throughout the year, कभी भी देख सकते हैं, जी हाँ प्यारे बच्चो पुरी साल के लिए available रहेगा, DPP मिलेंगी हर class के बाद 10 questions की एक DPP मिलेगी, जिससे आपको पता चलेगा, कि मैंने क्या-क्या सीखा, और क्या मैं सीख पाया, अगर उस DPP के 10 questions के जवाब आप दे पाते हैं, तो यानि आपके समझ में आया icon set, otherwise नहीं आया नहीं आया, या कोई question DPP का नहीं हुआ, तो क्या करें सार, कोई doubt आई तो क्या करें सार, तो प्यारे बिचो 24-7, 24 गंटे live doubt support आपको मिलेगा मेरी तरब से, उसके लिए क्या करना होगा आपको, अपनी app पे Tesla Classes नाम की app पे chat forum का option है, वहाँ पे आप hello type करेंगे, तो आपको सामने से एक link मिलेगा प्यारे बिचो जो का link, link पे जैसे क्लिक करेंगे, मैं आपके सामने आपकी screen पे आजाओंगा, आप चाहे अपना camera off भी रख लेना, मेरे पास pen type होता है, उस पे जो भी लिखूंगा वो आपके mobile की screen पे आएगा, और आपकी पूरी doubt मैं solve कर दूँगा प्यारे बिचो इस तरह से यहाँ पे काम करते हैं चीजें, और previous 30 years के previous year के असल था, आपको मिलेंगे ही, बात रही IIT J.E. और NET की preparation करने वाले बच्चों की तो प्यारे बच्चों के लिए, already यूरास 2.0 और यूरास 3.0 के नाम से bets अल्रेडी running में है प्यारे बच्चों अब app टे कैसे जाना है, वैसे तो मैंने इस वीडियो के description में भी डाल दिया है app का link वगएरा Google Play Store से, या app store से प्यारे बच्चों, Apple Pay, आप iPhone से, यानि Tesla Classes डाउनलोड कर सकते हैं ये app ओके, ये contact number रहता है मेरा और भी कोई doubt आपको, तो यहाँ पे contact number पे, WhatsApp कर सकते हो call कर सकते हो, या फिर इस email ID पे, कभी भी मुझे reach out कर सकते हो, प्यारे बच्चों, ओके तो अपना concept जारी रखिए, मिलते हैं app पे, प्यारे बच्चों, see you soon till then, keep learning, fact, derivation इसका कर पाएंगे, जो बताया लिखा ठीक है, now, let us say we have to find the net force on charge Q1, due to all the other charges, या फिर प्यारे बच्चों छोड़ो, let us say Q naught is a charge, okay Q naught charge माननू, जिसका position vector R naught vector है हाँ, and let us say मान लेते हैं, हमें Q naught charge पे, बाकी सारे charge क्या निकालना है, net force निकालना है, okay, let us say Q naught is the charge, present at the position vector R naught vector on which net force is to be found, due to all the other charges present in the system चलो है, तो क्या गरते हैं पहले निकालते हैं force on Q naught due to charge Q1 force on Q naught due to Q1 vector form में लिख दो भया के naught वाले में charge Q naught 1 वाले में charge Q1 divided by उनके बीज की distance, यह सर हाँ, तो यह distance यह vector जो होगा, वो node से लेके 1 तक R naught 1 vector लेलू लेलो भया, तो यह R naught 1 लिखो vector form में और उसका magnitude चाहिए मुझे तो यहाँ पे, बिलकुल तो R naught 1 लिखो, vector की form में, फिर magnitude लगाओ, या फिर सिधा ही क्या लिख दो R naught 1 और इसका square यार, ये लो, अब लिखनी है इस force की direction, तो direction कीस direction में है भई ये, देखो Q naught को Q1 repel करेगा, पैरे बुच्चो, Q1 से Q naught ऐसे repel होगा, मांदे आप बिलकुल, तो यह vector क्या लिए आपने, ये R1 naught लेलू, मर्जी आपकी R1 naught, हाँ तो R1 से naught की तरफ वाली direction में clear, यानि unit vector R1 naught लिख सकता हूँ simple, चलो भई दूसरा, force on Q naught due to charge Q2 force on naught due to 2, कितना आएगा भई Q1, Q2 भाई में R square ये तो R naught 2 है इनके भीच की distance तो R naught 2 है सर, और ये वाला इसको repel करेगा, इस तरफ so R2 naught की direction में R2 naught की direction में 20 नहीं है वाईया 2, 0 है तो सर, 2, 0, 20 होता है 2 naught बोलेंगे प्यारे बच्छों यहाँ पे अच्छा, इसी तरह force on 3rd, 4th, 5th, 6th ऐसे लिखते जाएंगे force on naught due to nth charge प्यारे बच्छों वो क्या लिखोगी कि charge on naught charge on nth by में R naught n nth ने इस पे force लगाया nth ने naught पे force लगाया अवे, अवे ऐसे repel किया है प्यारे बच्छों और यह जो distance थी R n naught या R naught n बोलो यार यह length है ना यहाँ पे R naught n लिखा उसका square क्या और यहाँ पे R n naught और position unit vector लिख दिया यह nth तक ऐसे करते गए वह यहाँ इस तरहा से प्यारे बच्छों तो इन सब का अगर मैं vector sum कर दूँ तो उसको बोलते superposition principle आपने apply कर दिया प्यारे मच्छों जी हाँ so superposition principle states that net force acting on a single charge due to multiple charges present in the surroundings will be equal to vector sum of all the vector sum of all the individual forces exerted by all the charges हाँ सब charges के दोबार जो individual forces exerted किये गए है उन सब का vector sum अगर कर दिया जाए तो net force हमारे पास इस पे आज आएगा not वाले पे प्यारे बच्छों so f net f net will be equal to force of not due to 1 plus force of not due to 2 plus force of not due to 3 and up to so on कहां तक force of not due to nth ऐसे लिख देंगे पहरे बच्छों बिल्कुल लिख देंगे सर अब इसको हटा दू यार इसको हटा दू अच्छा एक बात और बता दिता हूँ जो पहले बता चुका हूँ पिछले session में इस पे क्यो नोट पे क्यो नोट पे क्यो नोट के कारण जो force लगा उस पे बिल्कुल भी असर महीं पड़ता कि क्यो नोट पे क्यो टू के कारण क्या force लगा क्यो थरी के कारण क्या force लगा क्यो नोट और क्यो नोट के बीच लगने वाला force बिल्कुल भी depend नहीं करता या फिर बिल्कुल भी affect नहीं होता due to the presence of all the other charges मानलिया बताय तो था पिछली session में मैं हूँ और मेरा दोस्त है हमारी दोस्ती पे कोई भरक नहीं पड़ेगा अगर मेरा एक ओर दोस्त बन जाए तो हमारी दोस्ती का bond वैसा ही रहेगा हाँ नया दोस्त आए दुस्मनी आए no problem हमारी दोस्ती वही रहेगी clear यही case इसमें है simple तो भीया यह था superposition principle अब inter values पूट कर दो ये वाली उठा के यहाँ ये वाली उठा के यहाँ एनत वाली यहाँ सब को plus कर दो तो कर दो सब का सम कर दो भीया तो क्या वनेगा इसको हटा दू इसको हटा दू सब ये दो हो गया भीया चलो फिर अब ऐसे मतलिखना जैसे book में होता है वो क्या करता है r2 note को r2 note vector divided by its magnitude ऐसे लिखेगा प्यारे बच्चो फिर इसको r2 vector minus r note vector ऐसे लिखेगा प्यारे बच्चो करें यार कहां भकवास में पढ़ रहे हो नहीं लिखना ये सब जो करवा रहा हूं सिरफ वो करना full marks ना मिले तो मुझे बताना भीया मिलेंगे, मिलेंगे क्यो नहीं मैं तो देता हूं, हाँ चलिए, आगे चलिए, ठीक है सुनो भया, सुनो अब ये करना है अपने को so f net f net will be equal to लेखो, ये सारे this, पहले लेखो ये k q note, q1 by में this, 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 this आईसे, ऐसे, पलस करके सारे लिख दो पहले वाला, पलस में दूसरे वाला, पलस में तीसरे वाला में क्या common है, k q note, k q note, k q note, sum में common है तो पहले k q note लिख दो, अब sum summation पढ़ा होगा इलायंत करास में भी बिल्कुल किन किन का sum करना है भाई q1 था, q2 हो गया हाँ, q3 हो गया, q4 यानि qi qi लिख दो sub के नाम का, 1, 2, 3, 4, 5, 6 की बजाए, nth लग, और i की value 1 से लेके, 2, 3, 4, 5 1 से लेके, n तक जाएगी हाँ, और divide में divide में r, note तो sum में है हाँ, और यहाँ पे i लगा दो और उसका square कर दो ठीक है और यहाँ पे r, one note, r, two note r, n note तक है यानि r, i, note यह irrit vector लगा लो यह अपने पास net force हाजाएगा पेरे बंचो समझ में आई मेरी बात यह इन सारे sum को इस formula में लिख सकते हैं कहीं भी इसका use नहीं करेंगे बस यह derivation अगर आगया exam में तो इसको पूरे marks दिला देगा आपको, इतना है लेकिन numerical solve करने में इसका कोई role नहीं है मैं दिखाऊंगा आपको इसका कोई काम नहीं है, भाड़ में जाएगे लेकिन derivation आगया तो करना पड़ेगा इसलिए करवाना तो था वहिया हो गया, आप numericals पे आजाए वहिया बस इतना करना है उस पचड़े में मत पढ़ना जो books में दे रखा आपको करें फिर start चलिए, numericals करते हैं लेकिन numericals पे चलने से पहले concept मैं आपको सिखाना चाहता हूं और वो concept क्या है जो मैं आपको सिखाना चाहता हूं यहां देखेंगे सभी बच्चे ध्यान से सुनना है प्यारे बचो vector, ilayant में अगर आपका vector अच्छा था तो superposition principle के numericals में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी लेकिन अगर अच्छा नहीं था vector तो vector की एक ही बात यहां पे use होगी वो सुननो ध्यान से सब हो जाएगा चलिए बता दूँ ठीक है सर बताओ मान लिया यह एक particle है प्यारे बचो यह डबबा है डबबा ठीक है सर इस पे आपने 20 newton का force ऐसे लगा दिया ठीक है सर और 60 newton का force ऐसे लगा दिया 60 newton का ओके यह F1 लगाया यह F2 लगाया प्यारे बचो और आपसे किसी ने पूछा इस डबबे पे net force कितना लगेगा ध्यान से सुनना है प्यारे बचो इस डबबे पे net force बता कितना लगेगा और यह भी बताना कि वो net force की direction क्या होगी एक बात बताओ प्यारे बचो क्या टपा इस तरफ जाएगा ना ये भी तो लग रहा है तो क्या उपर जाएगा ना ये भी तो लग रहा है तो लग रहा है कि ओवराल ऐसे जाएगा कुछ क्या बीचों बीच ना सर 60 वाले की तरफ जादा यानि ऐसे कुछ जाएगा common sense हाँ तो net force आता है पैरे बचो कैसे करते हैं उसका फार्मूला क्या था प्यारे बच्चो ये f net जो है ना इसका magnitude आ जाएगा कितना अंडर रूट f1 का square पलस f2 का square याद रखना पलस में 2 f1 f2 course of theta जहाँ पे theta क्या है f1 और f2 के बीच की angle जैसे यहाँ पे 90 है जरूरी नहीं है पैरे बचो हर बार 90 आई ऐसा भी बोल सकता ये एक डबा है उस पे ये force लगा एक 10 newton का ये force लगा 20 newton का इनके बीच में angle 30 degree है तो तब यहाँ पे आप 30 put कर देना समझ में आया तो ये जो answer आएगा न ये आपको इनके बीच का net force दे देगा यहाँ कहीं आया मान लिया तो net force तो इस formula से लिकाल लेंगे clear है simple ठीक है दूसरी बात इसके direction पूछेगा आप net force की direction बताओ तो आप क्या बोलोगे क्या आप ये बोलोगे कि F1 और F2 के बीच में कहीं ऐसा नहीं बोलेंगे फ्यारे बज्यों एंगल के साथ बताना है ओके बतादो एंगल कैसे लिकालते हैं चलो बई आप या तो एक काम करो या तो ये बतादो कि जो F net होगा न वो F1 से कितनी एंगल पे है या फिर ये बतादो तो जो F net होगा न वो F2 से कितनी एंगल पे है बस अंसर आ जाएगा तो मान लिया आप बताना चाहते हैं कि F1 के साथ बता देता हो मैं कितनी एंगल पे जाएगा net force हाँ बतादो भई मान लिया बीटा वो एंगल है बीटा ओके F1 F2 के बीच में एंगल कितनी थी थिटा तो थिटा तो किसके बीच एंगल दो अपलाइड फोर्स के बीच और बीटा किसके बीच एंगल रिजल्टेंट यारी net force और किसी भी एक के बीच हमने F1 के साथ मानी है तो प्यारे बीच इस बीटा की वैल्यू पता क्या होती है टेंजेंट बीटा अरे कहा गया सब एकदम से अपिस ओके नौ प्रोब्लम नौ प्रोब्लम चिलिए प्यारे बीच दोबारा से बना लेते हैं एक बार देखे इस तरह ऐसे थे दो फोर्सिज एक इस तरफ मान लेते हैं क्या माना था हमने इसको F1 माननू चलो F1 20 नूटन माना था प्यारे बच्चो इस तरफ इस बोक्स पर फोर्स लग रहा है ये F2 इसको 60 नूटन माना था हाना तो magnitude तो सीख ही लिया direction निकालनी फिर से देख लेते हैं प्यारे बच्चो पता नहीं कहां भाग गया हो चलो तो डपा किस तरफ जाएगा किस तरफ जाएगा क्या रखता आपको इस तरफ ना ना ये भी तो है सर तो और आल ऐसे जाएगा क्या बिलकुल बीचो बीच बीचों बीच जाता अगर ये और ये दोनों बराबर होते ये ज्यादा है तो बीच की बजाए थोड़ा सा इस तरफ यानि प्यारे बच्चो ऐसे कुछ जाएगा तो ये होगा F net की direction ये होगी है ना तो दोनों forces के बीच जो angle था उसको जो हमने theta लिया था प्यारे बच्चो हाँ तो अगर आपसे पूछे की net force की direction क्या होगी तो आप क्या बताएंगे क्या ये बताएंगे F1 और F2 के बीच में कहीं पे नहीं सर ऐसे तो नहीं बताएंगे तो क्या बताओगे प्यारे बच्चो इसके हिसाब से अंसवर देंगे तो भी ठीक है तो माल या आपने decide किया F1 के हिसाब से F net की angle बताना और वो तो theta ली थी इनके बीच ये beta ले लेते हैं प्यारे बच्चो तो याद रखना tangent of this angle of the resultant with one of the forces F1 will be equal to F1 sin theta theta कितना हैं दोनों के बीच जैसे यहाँ पर 90 है प्यारे बच्चो कुछ और होता तो वो ले लेते हैं ना जैसे मैंने आपको अभी बताया था ये रभ हो गया एक force इस तरफ है 20 newton मान लिया एक force इस तरफ है 60 newton मान लिया तो इनका resultant यहाँ कहीं आएगा तो यहाँ पर ये theta का काम करेगा और ये beta का काम करेगा clear है प्यारे बच्चो तो यहाँ पर theta जो given होगा यहाँ पर theta 90 है ही by me f1 f2 ऐसे का ऐसा प्यारे बच्चो और plus में f1 के साथ ही course of theta लगा दे ना क्या मेरी बात clear है आप सबको जिसके साथ ये beta बताना है ना उसके साथ उपर sin theta लिख दो और नीचे उसी के साथ cos theta लिख दो और plus में दुसरे वाला force लिख देना ऐसे का ऐसा क्या मेरी बात clear है आप सबको so this is how you can do it तो प्यारे बच्चो ये एक ऐसा concept जो बहुत ज्यादा यूज होता है superposition principle apply करने के numericals में अभी हम देखेंगे तो 19 numerical में आपको try करवाने वाला हूँ principle of superposition के base पे net force निकालने के लिए coolant जो लोगा use करते हुए और principle of superposition का use करते हुए इन 19 में से guarantee देता हूँ प्यारे बच्चो exam में 3 marks में 1 question 100% मिलेगा क्यों sir इतनी guarantee प्यारे बच्चो या तो agities मिल जाए या फिर इसके ही जैसा ज़रूर मिल जाएगा यानि ये 9 किये या फिर ऐसे ऐसे 900 किये एक ही बात है तो करें फिर start चलिए